स्टांडर्टू हिंदी वर्ण मला से सब्द बनाए बच्चों ये सब क्या देख रहे हो देख रहे हो आप लोग क्या है सब ये फ्लेस काड क्या है फ्लेस काड आप समझेंगे की फ्लेस काड से क्या होगा ये सारे टुकडे है वर्ण मला है बच्चे जब ये वर्ण माला दूसरे एक वर्ण माला से मिक्स होता है तब एक सब्द बनता है जिससे कल कल हमें लिखना है तो पेले ये गया उठाया को साइड में कर देती है सब हम देखो अभी यहाँ पे है ये क्या है कर्च क के साथ हम ल जुड़ेंगे तो क्या हुआ पड़ो सही पड़ो क्या है ये कमल का क और लड़के का ल क ल हुआ न क ल वे से ही जल बनाना है तो क को उठा दो साइड में जल ले के आओ जल के साथ ल जुड़ दो क्या बनेगा जल ल अब ल के साथ न जुड़ेंगे तो ल ल होगा का नहीं होगा होगा अब जो भी यह है मैजिक जो भी वर्ण माला के जो भी अक्षर है हम एक दूसरे को मैच करेंगे चाथ में रखेंगे तो कोई न कोई हमें एक सब्द बनता हुआ दिखाई देगा को माला बनाना है तो क्या क्या दूनना पड़ेगा को दूनना पड़ेगा मा दूनना पड़ेगा फिर ल दूनना पड़ेगा चलो तो हम ढूनते हैं मिला है ये कव मिल गया हमें तो हमने यहाँ पर कव रख दिया फिर क्या ढुनना है माँ ढुनना है मचली का माँ अब हमने यहाँ पर माँ रखा फिर लग अब हम ये पढ़ेंगे क म लग क्या हुआ क म लग यहाँ भी लिखा हुआ है क म लग अब हम म के आगे र जोड़ देंगे तो क्या होगा देखते हैं चलो तो हाँ ये जोड़ दिया मैंने अब क्या हुआ पढ़ो तो र म क्या हुआ र म अब हम उपर से भी पढ़ेंगे कर दो बढ़ होगे अब ये ल भी हम जोड़ते है कर ल यहां जोड़ेंगे तो र म ल सो हमें ये पता चला है कि हम कोई भी अकसर के साथ दूसरा अकसर जोड़ देने से एक नया सब्द मिलता है जिसे कि मगर लिखना है मगर तो ये हुआ म ग र हुआ न मगर मगर जोड़ के साथ गोड़ जोड़ मैंसे ये सब उठाते हैं साइड बर लगते हैं अब यहां पर यह रखा हमने जोड़ और उसके साथ हमने लगाया गोड़ क्या बना पड़ो सई जग क्या हुआ जग अब यह हमें फो दीखता है ना फो के साथ हम लग जोड़ने से क्या होगा फो लग क्या हुआ फो लग बच्चो हम अब आपको समझ में आ गया है किस हर एक वर्ण के साथ दुसरा वर्ण जोड़ने से एक सब्द बनता है इस तरह से आप काफी सब्द बनाएंगे और अगले वीडियो में हम सुरूत लेखन करेंगे यानि मिन्स के मैं मौलूंगी और आपको लिखना है ठीके सिख जाओगे ना हम पक्का तो आप लोग आज से अभी से वर्ण माला को डिफ्रेंटल वर्ण माला को एक एक अलग अलग सब्द से सोरी अक्सा से जुड़के एक नया सब्द बनाने की कोशिश करें कर दो कर दो